हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए October 2023 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि October मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी आपके लिए, इस Relationship के लिए, या आपकी क्या एनर्जीज होंगी, फाइनली October मंथ में क्या हो रहा है आप दोनों के बीच में इस Relationship में, तो ये रीडिंग आपके लिए है और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं October 2023 की Love Tarot Reading. तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि October 2023 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। तो यहाँ पे मैं तीन सेट ऑफ कार्ड्स निकालूंगी। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम देखेंगे Aries की आपकी क्या एनर्जीज हैं October मंथ में आपके Partner के लिए, इस Relationship के लिए। सेकेंड सेट ऑफ कार्ड में देखेंगे कि आपके Partner की आपके लिए इस Relationship के लिए क्या एनर्जीज हैं। And third set of card में हम देखेंगे कि फाइनली October मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करेंगे Aries. तो let's see Aries मेष राशि वालों की अपने Partner के लिए, इस Relationship के लिए October मंथ में क्या एनर्जीज रहेंगी। Aries मेष राशि October 2023 लव लाइफ, Aries मेष राशि October 2023 लव लाइफ। तो यहाँ पे देखिए Aries, सबसे पहला कार्ड है टू ऑफ सोर्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि हो सकता है कुछ टाइम से आप बहुत स्टक महसूस कर रहे थे, जहाँ पे ना तो आप आगे बढ़ पा रहे थे ना पीछे जा पा रहे थे, और सबके लिए डिफरेंट सिचुएशन सर्कमस्टांसेस रहेंगे। कुछ Aries के लिए सिंपली हो सकता है डिसीजन नहीं ले पा रहे थे, चॉइस नहीं ले पा रहे थे। कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट Relationship से आप कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, आप दोनों के बीच में कोई ऐसी बात हो गई, कोई ऐसा मसला या कुछ भी रीज़न की वजह से आप अपने you know past partner हैं या फिर कोई भी पास्ट कनेक्शन है उनसे कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, और कहीं आप आगे भी व्हाटएवर रीज़न की वजह से नहीं बढ़ पा रहे थे, और कहीं October स्टार्टिंग में आपको ऐसे लग रहा है कि बस बहुत हो गया, अब ना खुद को इन एनर्जी से बाहर निकालना है। अब थोड़ा सा अगर आप इस कार्ड को देखें तो इस फिगर ने आंखों में पट्टी बांधी हुई है, तो जिन भी चीज़ों को आप देख के अनदेखा कर रहे थे, सुन के अनसुना कर रहे थे, या फिर मैं कह सकती हूँ ब्रॉडर लेवल के लिए इग्नोर कर रहे थे, अवॉइड कर रहे थे, आप उनको भी अपफ्रंट होकर डील करना चाह रहे हैं। या फिर मैं कहूँगी अगेन कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे थे, नहीं ले रहे थे, अवॉइड कर रहे थे, इग्नोर कर रहे थे, तो वो डिसीजन, वो चॉइस लेने की सोच रहे हैं। अगर एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं इस Relationship में, अपनी लव लाइफ में किसी भी तरीके से आगे बढ़ने के लिए, तो वो भी आप लेना चाह रहे हैं या लेने के बारे में सोच रहे हैं। लेकिन देखिए यहाँ पे Aries four of swords reverse का कार्ड कहता है कि आप नहीं ले पा रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी कि आप सोचते जा, जा रहे हैं कि भाई मुझे अब अपने इस कंफर्ट जोन से उठना है, अब मुझे एक्शन लेना है, अब मुझे इनिशिएटिव लेने हैं, अब मुझे आगे बढ़ना है। लेकिन कहीं मिड October में भी आप विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं चीज़ों से, कहीं बैक सीट लेते हुए दिख रहे हैं, एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं और कहीं कुछ अगेन मैं कहूँगी अपनी तरफ से नहीं एफर्ट करना चाह रहे हैं। लास्ट कार्ड निकालते हैं आपके लिए Aries, यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि फैमिली की किसी तरीके से इन्वॉल्वमेंट, इंटरफेरेंस रह सकती है। अब देखिए यहाँ पे सब Aries के लिए अगेन थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि you know आपकी फैमिली आपको हेल्प करना चाह रही है, सपोर्ट करना चाह रही है, जो भी आपकी सिचुएशन है आपकी लव लाइफ से रिलेटेड उसमें। और कुछ के लिए हो सकता है कि फैमिली थोड़ा इंटरफेयर कर रही है, थोड़ा सा आप ये भी हो सकता है कि ट्रेडिशन, कल्चर, सोसाइटी इन चीज़ों को काफ़ी अहमियत दे रहे हैं एंड थोड़ा एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील करना चाहते हैं। तो फिर से ब्रॉडर लेवल के लिए Aries आपके लिए देखें तो आपके मन में ज़रूर एक सोच चल रही है कि बस अब बहुत हो गया, ये इन एक्शन, इनडिसाइसिवनेस वाली एनर्जीज़ में रह के, स्टक एनर्जीज़ में रह के खुद को ना बाहर निकालना चाहिए। लेकिन मिड अक्टूबर तक आप खुद को नहीं निकाल पा रहे हैं, नहीं निकल रहे हैं एंड कहीं एंड अक्टूबर में या तो फैमिली गेट टुगेदर है, आप उसमें अपने आप को इन्वॉल्व कर रहे हैं, या फिर फैमिली का सपोर्ट आप ले रहे हैं, फैमिली की हेल्प आप ले रहे हैं, या फैमिली खुद से आपको इस चीज़ में सपोर्ट कर रही है। या फिर ऐसा भी हो सकता है Aries कि आपको ऐसा लग रहा है कि देखो अब ना मैं तभी आगे बढ़ूंगा बढ़ूंगी जब तक मुझे कुछ एक कॉन्क्रीट, कुछ एक रियलिस्टिक चीज़ इस Relationship में दिखाई देगी। यानी कि आप लॉन्ग टर्म चाहते हुए दिख रहे हैं, आप एक स्टेबिलिटी चाहते हुए दिख रहे हैं, सिक्योरिटी चाहते हुए दिख रहे हैं। जो Aries ऑलरेडी Relationship में है उनके लिए हो सकता है कि आप अपने Partner से इसी चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं कि भाई अब लॉन्ग टर्म प्लान करते हैं, शादी, लिव इन, या फिर किसी भी तरीके से you know again मैं कहूँगी लॉन्ग टर्म इस कनेक्शन को कैसे कर सकते हैं उसके बारे में बात करना चाह रहे हैं। एंड अगर आप प्रॉपर Relationship में नहीं हैं तो भी एक स्टेबिलिटी आप अपने Partner के साथ सोच रहे हैं। अगर आप Single हैं तो आपको ऐसा लग रहा है कि बस अब मुझे उसी इंसान से कनेक्ट करना है जिसके साथ फ्यूचर हो, मतलब मुझे खाम खा एक फ्लिंग या फिर फ्लर्ट नहीं करना है। अभी हम और ओरेकल कार्ड से कार्ड्स निकालेंगे और देखेंगे कि डिटेल में ये कार्ड्स क्या कह रहे हैं। तो Aries मेष राशि October 2023 लव लाइफ, Aries मेष राशि October 2023 लव लाइफ, Aries मेष राशि October 2023 लव लाइफ। तो देखिए यहाँ पर हर्ट का कार्ड है, टू ऑफ सोर्ड्स के नीचे हर्ट का कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा है कि पीछे अगर आप एक इन एक्शन वाली एनर्जीज में थे या फिर एक स्टक महसूस कर रहे थे, ना आगे बढ़ पा रहे थे ना पीछे जा पा रहे थे, उसका रीज़न था कोई चीज़ को लेकर आप हर्ट हुए हैं। कुछ ऐसा हुआ है आपके Partner की तरफ से या फिर सिचुएशन सर्कमस्टांसेस की वजह से जिसको लेकर फिर से मैं कहूँगी आप हर्ट हुए हैं और इसीलिए आप कहीं you know देख के चीज़ों को अनदेखा कर रहे थे, सुन के अनसुना कर रहे थे, बहुत सारी चीज़ों को अवॉइड कर रहे थे, बहुत सारी चीज़ों को इग्नोर कर रहे थे। फोर ऑफ सोर्ड्स के लिए यहाँ पर कंट्रोलिंग का कार्ड है। तो यहाँ पे देखिए कंट्रोलिंग इनफैक्ट Partner को कंट्रोल करने की बात करता है, लेकिन कुछ भी हो सकता है। हो सकता है आप अपने तरीके से चीज़ें चाह रहे थे, आप Partner को लेकर थोड़े से कंट्रोलिंग हो रहे थे, या फिर मिड अक्टूबर में आप अपनी ही फीलिंग्स को कंट्रोल करना चाह रहे हैं, आप अपनी ही इमोशंस को कहीं डिसिप्लिन में रखना चाह रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि भाई मैं कहीं ये ना हो कि स्वेड हो जाऊँ, इमोशनल मतलब स्वेड का मतलब यहाँ पर है कि इमोशंस में ना बह जाऊँ, कहीं इम्पल्सिव ना हो जाऊँ। और Aries आप लोग थोड़े से इम्पल्सिव तो होते ही हैं, तो थोड़ा सा या तो आप अपनी फीलिंग्स इमोशंस को कंट्रोल कर रहे हैं और इसीलिए आप विड्रॉ कर रहे हैं, इसीलिए आप बैक सीट ले रहे हैं। कितनी बारी होता है ना, हमें लगता है कि भाई अगर मैंने एक्शन इनिशिएटिव लिया ना, फिर मैं बहुत ज़्यादा आगे बढ़ जाऊंगा और मैं अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाऊँगा, तो let me just withdraw जब तक कि एक खुद पे कंट्रोल नहीं आता है। और कुछ के लिए हो सकता है कि शायद आप अपने Partner के लिए बहुत कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग हो रहे थे और इसलिए you know आप हर्ट हुए, इसलिए आप थोड़ा सा स्टक महसूस कर रहे थे या you know कर रहे हैं और उसमें से बाहर निकलना चाह रहे हैं। अब टेन ऑफ पेंटिकल्स के लिए देखते हैं Aries, यहाँ पे डिसरिस्पेक्ट। तो देखिए किसी लेवल पे किसी तरीके से डिसरिस्पेक्ट भी एक रीज़न रहता हुआ दिख रहा है। या तो आपको ऐसा लग रहा है कि भाई आपके Partner ने आपको किसी भी तरीके से डिसरिस्पेक्ट किया, आपकी फीलिंग्स आपकी इमोशंस की उतनी परवाह नहीं करी है। एंड येस देखिए यहाँ पे डिसरिस्पेक्ट किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से हो सकती है। एक तो लिटरली हो सकती है कि आर्ग्यूमेंट हुई, बातचीत हुई और उसमें आपने अपने Partner को कुछ गलत कह दिया जिसकी वजह से उनकी डिसरिस्पेक्ट हुई, या फिर आपके Partner ने आपको कुछ गलत कह दिया, आपकी डिसरिस्पेक्ट हुई। और कभी-कभी देखिए जब हम सामने वाले को बहुत लव दिखा रहे होते हैं ना और सामने वाला उसको देख नहीं पा रहा होता है, एक्नॉलेज नहीं करा है, तो वो भी हमें लगता है कि हमारी डिसरिस्पेक्ट हुई, भाई हमने इतने प्यार से उनके लिए ये किया और उन्होंने उस चीज़ को एक्नॉलेज ही नहीं किया। तो देखिए ये किसी भी लेवल पे एक डिसरिस्पेक्ट भी रीज़न रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि डिसरिस्पेक्ट के ऊपर फैमिली का कार्ड है। तो यहाँ पे डिसरिस्पेक्ट वैल्यूज़ की रह सकती है, ट्रेडिशन की रह सकती है, फैमिली की रह सकती है, कल्चर की रह सकती है, और ये किसी की भी तरफ से हो सकती है। या तो Aries आपकी तरफ से हुई आपके Partner के लिए, या फिर आपकी तरफ से आपकी अपनी फैमिली के लिए हुई। आपको ऐसे लग रहा है भाई मैंने अपनी फैमिली की उतनी एक रिस्पेक्ट नहीं करी, उनका एक लेवल नहीं मेंटेन किया, या फिर आपके Partner की तरफ से हो सकता है, आपके Partner को आपको लग रहा है ऐसा लग रहा है, क्योंकि ये कार्ड्स आपके लिए हैं तो आपके लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। अब देखते हैं Aries कि आपके Partner की अक्टूबर मंथ में क्या एनर्जीज हैं। Aries मेष राशि partners energies for the month of October. Aries मेष राशि partners energies for the month of October. Aries मेष राशि partners energies for the month of October. King of Swords, Ace of Swords reverse and Five of Wands. तो देखिए पिक्चर थोड़ी थोड़ी क्लियर हो रही है Aries. आपके Partner बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं अक्टूबर मंथ में। I don't know पीछे उनका क्या रहा हो, बट अक्टूबर मंथ में उनकी काफ़ी एक लॉजिकल एनर्जीज रह रही हैं। यहाँ पे दो सोर्ड्स के कार्ड कह रहे हैं कि वो माइंड से चल रहे हैं, इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। और इस सिनेरियो में देखें तो हो सकता है Aries इसीलिए शायद आप थोड़ा विड्रॉ कर रहे हैं, इसीलिए शायद आप थोड़ा हर्ट हो रहे हैं। एंड अब अगर हम ऐसे देखें तो आपके Partner भी या तो कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग हो रहे हैं या फिर आप दोनों ही अपने अपने लेवल पर हो रहे हैं, क्योंकि आपके लिए यहाँ पे कंट्रोलिंग का कार्ड है। तो देखिए ये भी एक रीज़न हो सकता है Aries कि आप विड्रॉ कर रहे हैं मिड अक्टूबर में या फिर अक्टूबर मंथ में, क्योंकि आपके Partner काफ़ी कंट्रोलिंग हो रहे हैं और आपको लग रहा है कि भाई you don't want to be controlled. आप एक फीलिंग्स, इमोशंस, लव उनकी तरफ से चाहते हैं जो कि एक मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। तो ज़्यादा मुझे दिख रहा है Aries कि आपके Partner थोड़े कंट्रोलिंग हो रहे हैं और इसलिए कहीं मिड अक्टूबर में आप विड्रॉ कर रहे हैं, अपने तरीके से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाह रहे हैं। थोड़ा सा हो सकता है कुछ Aries के Partner मैनिपुलेट भी कर रहे हैं, ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहे हैं। एंड देखिए इन द प्रोसेस कंफ्यूज खुद से भी होते हुए दिख रहे हैं, एक क्लैरिटी लाना चाह रहे हैं, कुछ चीज़ों को लेकर एक सक्सेस चाह रहे हैं। एंड फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि उनकी एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज हैं। जो भी हो ब्रॉडर लेवल के लिए या फिर मैं कहूँगी सरफेस लेवल के लिए अगर हम देखें Aries, तो मुझे नहीं दिख रहा कि वो इमोशनल हो रहे हैं, अपना लव आपको एक्सप्रेस कर रहे हैं या बहुत लविंगली कंपैशनेटली चीज़ें कर रहे हैं। अब हम डीपर लेवल के लिए देखते हैं कि मन ही मन आपके Partner क्या महसूस कर रहे हैं या फिर ये कार्ड्स क्या और डिटेल में आपके Partner की एनर्जीज के बारे में बताना चाह रहे हैं। तो Aries मेष राशि, partners energies for the month of October 2023। King of Swords के लिए गॉसिप का कार्ड है, तो हो सकता है कि भाई उनको कुछ आपके बारे में पता लगा हो Aries, क्योंकि अगर आप इस कार्ड को देखें तो एक फिगर दूसरे के कान में कुछ कह रही है और इसलिए वो थोड़े से कंट्रोलिंग हो रहे हैं, इसलिए वो थोड़ा सा लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, उनको वो चीज़ नहीं अच्छी लगी और कहीं वो बहुत सॉफ्टली इस चीज़ को नहीं डील कर रहे हैं। अगेन देखिए, या तो आपके बारे में उन्होंने कुछ सुन लिया या आपने अगर उनके बारे में कुछ कहा तो उन्हें पता लग गया, या फिर ये भी हो सकता है Aries कि आपके Partner कहीं you know gossip कर रहे हैं, आपकी बातें या फिर इस Relationship की बातें किसी से कर रहे हैं And ace of swords reverse के लिए कार्ड देखें, शॉक। एक और कार्ड निकालती हूँ ताकि हमें पूरी पिक्चर क्लियर हो जाए। यहाँ पे है बैड इंटेंशंस। तो देखिए Aries, जो भी आपके Partner की एनर्जीज हैं, जैसे कि अभी हमने देखा कि वो लॉजिकल हो रहे हैं, इमोशंस फीलिंग्स उनकी तरफ से मिसिंग हैं, तो यहाँ पे बहुत बड़ा एक रीज़न रहता हुआ दिख रहा है गॉसिप, और गॉसिप की वजह से वो शॉक हो रहे हैं और कहीं उनको ऐसा लग रहा है कि या तो आपकी इंटेंशंस ठीक नहीं है, आपकी इंटेंशंस को वो डाउट कर रहे हैं, या फिर उनकी इंटेंशंस ठीक नहीं है। देखिए कुछ भी हो सकता है, ये जनरल रीडिंग है। फिर से कहती हूँ Aries, अगर आपको लगे कि आपके Partner की इंटेंशंस आपके लिए ठीक नहीं है, क्योंकि देखिए गॉसिप का भी कार्ड है, तो या तो आपने गॉसिप करी उन्हें पता लगा, या वो गॉसिप कर रहे हैं और उनकी इंटेंशंस ठीक नहीं है, दो सिनेरियोज हो सकते हैं। एंड अगर देखिए आपकी तरफ से उन्हें लगा कि भाई आपने गॉसिप करी है, हम अभी हालांकि अक्टूबर मंथ के लिए कार्ड्स देखेंगे तो हमें और क्लियर होगा कि क्या हो रहा है, तो आप उसको क्लियर कर सकते हैं एक बारी, ज़्यादा नहीं आपने किसी को कन्विंस करना है, एक बारी दो बारी अगर आपको लगे कि मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है, क्योंकि देखिए आपका Relationship है, आपको आइडिया हो जाएगा, कार्ड्स ब्रॉडर लेवल के लिए बताते हैं, तो आप इसको क्लियर कर सकते हैं। क्योंकि देखिए अगर आपकी तरफ से हुआ है तो आपके Partner को बहुत एक शॉक लगा है और वो ऐसा समझ रहे हैं कि आपकी इंटेंशंस उनके लिए ठीक नहीं है। लेकिन अगर आपके Partner गॉसिप कर रहे हैं तो उनकी इंटेंशंस ठीक नहीं है, और अगर ऐसा आपको लगे तो आप थोड़ा सा कॉशियस, थोड़ा सा कॉन्शियस रहें, थोड़ा सा अलर्ट, थोड़ा सा अवेयर भी रहें। अब देखते हैं Aries की अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। Aries मेष राशि October 2023 love life, Aries मेष राशि October 2023 love life, Aries मेष राशि October 2023 लव लाइफ। यहाँ पे देखिए फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड रिग्रेट की बात करता है, मिस्टेक की बात करता है, डेथ का कार्ड है। एक और कार्ड निकालेंगे Aries, एंड यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड है। तो देखिए सबसे पहली चीज़ Aries, यहाँ पे फाइव ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि कुछ मिस्टेक तो हुई है, और यहाँ पे भी देखिए हम बैड इंटेंशंस, गॉसिप, शॉक, आपके लिए डिसरिस्पेक्ट, कंट्रोल, हर्ट के कार्ड्स कहते हैं कि कुछ तो मसला, कुछ तो इशू आप दोनों के बीच में चल रहा है जिसको लेके आप हर्ट हो रहे हैं एंड आपको लग रहा है कि आपकी डिसरिस्पेक्ट है, और या तो आप कंट्रोलिंग हो रहे हैं, आपको लग रहा है Partner कंट्रोलिंग हो रहे हैं, और आपके Partner कहीं you know gossip कर रहे हैं आपकी तरफ से, उनको ऐसा लग रहा है, शॉक हो रहे हैं, इंटेंशंस भी बैड हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही बोलूँगी कि जो भी मिस्टेक, गलती आपको लगता है कि हुई है, उसको कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं, उसके बारे में सोचें, उस पर फोकस करें। क्योंकि देखिए डेथ का कार्ड कहता है कि बहुत टाइटली आप दोनों या फिर आप दोनों में से कोई एक इस चीज़ को पकड़ कर बैठे हुए हैं। देखिए, मैं आपको यही कहूँगी Aries, गलती सबसे होती है। इस पूरी दुनिया में एक भी ऐसा इंसान नहीं है, चाहे वो अमेरिका का प्रेसिडेंट हो, चाहे वो बहुत ही एनलाइटेंड इंसान हो, चाहे you know कितना भी अच्छा इंसान हो, कि उससे गलती ना हुई हो। इनफैक्ट देखिए, जो स्पिरिचुअली एनलाइटेंड होते हैं ना, उनकी लाइफ में बड़ी मिस्टेक्स होती हैं और वही टर्निंग पॉइंट भी होता है उनकी स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाने के लिए। तो गलती सबसे होती है। अगर हम गलती को पकड़ कर बैठते हैं तो फिर हम आगे नहीं बढ़ पाते हैं और हम परेशान होते हैं, हमारे साथ जो भी लोग कनेक्टेड हैं वो भी परेशान होते हैं। अगर ये एक चीज़ है, ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। फाइव ऑफ कप्स का कार्ड कहता है negative energy, negative state of mind में या आप हैं या आपके Partner हैं, तो इसको आप चेक करें। किसी चीज़ को रिग्रेट कर रहे हैं, एक क्रिबिंग एनर्जीज हैं, एक अफसोस किसी चीज़ को लेकर हो रहा है, तो इसको भी चेक करें। एक पॉजिटिव एनर्जीज में आप दोनों के लिए अक्टूबर स्टार्टिंग में आना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। और हो सकता है कि you know कुछ टाइम पहले से ही ऐसी एनर्जीज हों, तो उसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। और देखिए, मैं लव रीडिंग्स बहुत जल्दी अपलोड कर देती हूँ, तो अगर आप थोड़ा पहले से ही इस रीडिंग से गाइडेंस लें और उसको अप्लाई करें तो आप अक्टूबर मंथ की एनर्जीज़ को काफ़ी बेहतर कर सकते हैं। अब क्लेरिफायर्स देखते हैं। Aries मेष राशि October 2023 love life. Aries मेष राशि October 2023 love life. Aries मेष राशि October 2023 लव लाइफ़। देखिए, नार्सिस्ट, तो हो सकता है कि आप दोनों में से किसी एक की नार्सिस्ट वाली एनर्जीज हैं। और यहाँ पे भी देखिए controlling and king of swords के कार्ड यही चीज़ कहते हैं कि सेल्फिश या फिर अपने तरीके से चीज़ों को करना चाहते हैं। और अगर ऐसा आपको लगता है Aries, तो I would suggest कि Relationship को आप आगे बढ़ाने से पहले अच्छे से चीज़ों को समझ लें। देखिए यहाँ पे सॉरी का कार्ड है, I am sorry, तो बहुत ही क्लियरली ये कार्ड बता रहा है कि, या फिर मैं कहूँगी उसी चीज़ को कंफर्म कर रहा है कि कुछ इशू मसला चल रहा है और जिसकी भी तरफ से मिस्टेक हुई है, गलती हुई है, वो अपोलोजाइज़ कर रहा है, या फिर you know अगर सामने से आके सॉरी नहीं बोल रहे हैं तो मन ही मन सॉरी ज़रूर फील कर रहे हैं। और हो सकता है कि इसी के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं सोशल मीडिया। और यहाँ पर सोशल मीडिया का card and page of pentacles reverse का कार्ड कहता है कि सोशल मीडिया पे आप दोनों ज़्यादा एक्टिव हो रहे हैं या फिर सोशल मीडिया से रिलेटेड कोई बात है, सोशल मीडिया पे सॉरी बोल रहे हैं, कुछ सोशल मीडिया का रोल रह सकता है। And page of pentacles reverse का कार्ड कहता है कि बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक स्टेप्स लेना चाह रहे हैं चीज़ों को ठीक करने के लिए एंड uh, कहीं उतने प्रैक्टिकल रियलिस्टिक नहीं हो पा रहे हैं या फिर ओवर प्रैक्टिकल रियलिस्टिक हो रहे हैं और थोड़ी सी इमेच्योर एनर्जीज भी रहती हुई दिख रही हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बोलूँगी Aries मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन जब इमेच्योर तरीके से हम प्रैक्टिकल हो रहे होते हैं, यानी कि जो चीज़ें प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं हैं उनको भी प्रैक्टिकल होके करना चाह रहे होते हैं, तो फिर इश्यूज मसले होते हैं। तो यहाँ पर एक और चीज़ का ख्याल रखने की ज़रूरत है कि इमेच्योर एनर्जीज किसी भी लेवल पे अगर आप पाएँ तो उसको भी आप चेक करके करेक्ट करें। तो ओवरऑल देखें Aries अक्टूबर मंथ बहुत ग्रेट नहीं जाता हुआ दिख रहा है, लेकिन जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, अगर आप ये रीडिंग पहले से ही देख रहे हैं तो इस रीडिंग से गाइडेंस लेके आप अक्टूबर मंथ की एनर्जीज़ को काफ़ी हद तक बेहतर कर सकते हैं। एंड देखिए, अगर गाइडेंस मैं आपको दूं तो नार्सिस्ट का कार्ड कहता है कि आप दोनों में से कोई भी हो सकता है, कंट्रोलिंग हो रहे हैं, सेल्फिश हो रहे हैं, सिर्फ अपने बारे में सोच रहे हैं। और देखिए, अगर ये बहुत स्ट्रॉन्ग चीज़ आपको आपके Partner में दिख रही है, मैं फिर से कहूँगी आगे बढ़ने से पहले समझ लें चीज़ों को, सोच लें, क्योंकि देखिए बियॉन्ड द पॉइंट नेचर नहीं बदलता है। और ये सिर्फ अगर कुछ टाइम पीरियड के लिए, क्योंकि देखिए ये मंथली रीडिंग है, तो मंथली रीडिंग में सिर्फ उसी टाइम पीरियड के लिए ऐसी एनर्जीज रह सकती हैं। यहाँ पर हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप या आपके Partner हैं ही नार्सिस्ट। ऐसी एक एनर्जी किसी भी रीज़न की वजह से अक्टूबर स्टार्टिंग में या अक्टूबर मंथ में रह सकती है। तो अगर आपको लगे ये बड़ा टेम्परेरी सा फेज़ है तो अगेन उस चीज़ को उसी तरीके से डील करें एंड कंट्रोलिंग ना हो, डोमिनेटिंग ना हो, और रिस्पेक्ट आप भी करें, रिस्पेक्ट अपने लिए भी रखें। गॉसिप अगर आपकी तरफ से है तो उसको अवॉइड करें। I think मैंने बहुत डिटेल में बताया। आपने रीडिंग अगर अच्छे से देखी है तो आपको बहुत सारे गाइडेंस मिल जाएगी, बहुत सारी एडवाइस मिल जाएगी जिसको फॉलो करके आप अक्टूबर मंथ को और बेहतर कर पाएंगे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए अक्टूबर 2023 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।